देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका देश नीति में। क्या हुआ है ऐसा बीते दो फेज के चुनाव में जो चुनाव आयोग इन फेज के चुनाव का ऑफिशियल डेटा को अभी तक डिस्क्लोज नहीं कर पाया है, यानी जनता के सामने नहीं रख पाया है? क्यों चुनाव आयोग इस चुनाव में धीरे धीरे कर अपने सभी रिकॉर्ड तोड़े जा रहा है? क्या छुपाने की कोशिश कर रहा है चुनाव आयोग? क्यों अभी तक एक डाटा रिलीज करने में इतना वक्त लगा रहा है चुनाव आयोग? दोस्तों, ये कुछ सवाल हैं जो आपके ही मन में इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आएंगे, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि 2024 लोकसभा चुनाव हो सकता है कि इतिहास में दर्ज हो सबसे कम वोटिंग पड़ने के लिए और बिना चुनाव ही उम्मीदवार के विजेता बनने के लिए, और चुनाव आयोग का खुद इस चुनाव कई सीमा लांघने के लिए। पहले ही लोकनीति के रिपोर्ट के मुताबिक चुनाव आयोग पर जनता को भरोसा नहीं रहा है और ऐसे डाटा के बाद भी चुनाव आयोग लगातार अपने ऊपर से जनता का भरोसा तोड़े जा रहा है। मैं ऐसा इसलिए बोल रही हूं दोस्तों क्योंकि एक जमाना हुआ करता था जब चुनाव एक महीने से भी कम दिन में निपट जाया करता था। लेकिन चलिए अब हम भी समझते हैं कि जनसंख्या बढ़ी है, लोग बाहर रहने लगे हैं, तो चुनाव करवाने में थोड़ा समय लगता है। लेकिन चुनाव जो हो रहे हैं उसका अपडेट तो दिया ही जा सकता है। लेकिन 19 अप्रैल को पड़ा पहला मतदान का ऑफिशियल डाटा अभी तक चुनाव आयोग ने सार्वजनिक नहीं किया। 10 दिन से भी ज्यादा हो गए और बस परसेंटेज में ही चुनाव आयोग ने बातों बातों में कह दिया है। ना तो कोई ऑफिशियल डेटा है, ना ही अता पता है कि कहां कहां कितने बूथ लगे, कितने लोगों ने एक सटीक संख्या में वोट किया, कितनों ने नहीं किया और क्यों नहीं किया। क्या किसी चीज की भी कोई जानकारी चुनाव आयोग देना, जनता को देना सही नहीं समझता है? अब किसे नहीं पता कि इस चुनाव में सबसे कम वोट पड़े, पूरा पूरा गांव वोट नहीं करता, पूरा एक समाज जो है चुनाव का बहिष्कार कर देता है, एक समुदाय इस चुनाव को मानता ही नहीं है। लेकिन ना जाने कौन सा डर चुनाव आयोग को सता रहा है इस बात को आधिकारिक तौर पर कबूलने में। हालांकि विश्लेषज्ञों के अनुसार अगर इस चुनाव में कम वोटिंग होगी तो मोदी जी के लिए काफी हानिकारक साबित हो सकता है। तो क्या चुनाव आयोग मोदी जी की हार की घंटी से खुद को बचा रहा है या खुद के काम को छुपा रहा है कि वो ढंग से जो है चुनाव का बंदोबस्त नहीं कर पा रहा है? वहीं बात करें अगर दोस्तों उन्नीस सौ अंठानवे के लोकतांत्रिक व्यवस्था में सुधार के लिए काम कर रहे एक विश्लेषज्ञ जो कि अपना नाम नहीं बताना चाह रहे थे, उन्होंने बताया कि प्रतिशत के हिसाब से मतदान का मतलब तब तक बेकार है जब तक कोई यह नहीं जानता कि किसी संसदीय क्षेत्र में कितने मतदाता पंजीकृत हैं या वोट देने के योग्य हैं। उन्होंने कहा ये सभी बुनियादी जानकारी है और 10 साल पहले तक आसानी से उपलब्ध थी। एक अन्य विश्लेषज्ञ ने कहा जो कि जनमत सर्वेक्षण एजेंसी चलाते हैं और चुनाव सर्वेक्षण में भी शामिल हैं, उन्होंने कहा कि उन्हें प्रत्येक चरण के परिणामों का विश्लेषण करने के लिए भी इंतजार करना होगा क्योंकि एकमात्र उपलब्ध जानकारी प्रत्येक चरण के लिए चुनाव आयोग द्वारा साझा किया गया मतदान प्रतिशत है।
उन्होंने कहा, ऐसा कोई कारण नहीं है कि मतदान समाप्त होने के बाद प्रत्येक बूथ अधिकारी को इसे अपलोड करने के लिए एक सरल मोबाइल ऐप नहीं दिया जा सकता और डाटा स्वचालित रूप से एक केंद्रीय स्थान पर संचालित हो जाता है। दोस्तों, नागालैंड के छह ज़िले वोट करने नहीं आते। मथुरा में पूरा दो गाँव वोट नहीं करता। बिहार के 11 बूथ पर जनता चुनाव का बहिष्कार करती है। राजस्थान और उत्तर प्रदेश जैसा राज्य में भी वोटिंग भारी गिरावट वहाँ पर देखने को मिलता है। और इन सब जानकारी को चुनाव की आधिकारिक घोषणा क्यों नहीं करता, नहीं पता। अभी तक दूसरे चरण का मतदान हो चुका है, लेकिन पहले चरण के मतदान का भी कितना समय हो गया है, लेकिन इतना समय बीतने के बाद भी चुनाव आयोग का आधिकारिक डाटा नहीं निकलता, नहीं पता। आपको क्या लगता है दोस्तों, क्यों चुनाव आयोग 10 दिन से ऊपर हुए पहले मतदान का भी डेटा अभी तक जारी नहीं कर पाया है, इतना समय बीतने के बाद भी? ये काफी अहम है चुनाव आयोग के ही किरदार के लिए। बाकी आप क्या कहना चाहेंगे इस मुद्दे पे, अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ दोस्तों। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि हम आप तक ऐसी और भी खबरें जो है पहुंचा सकें। और देश नीति को सब्सक्राइब करना दोस्तों बिल्कुल ना भूलें। बाकी देखते रहें सच्ची और बेबाक पत्रकारिता, देखते रहें देश नीति। धन्यवाद।